Hello friends, I am Abhinav Saxena, IAS 2018 batch, और आज हम क्लास टेंथ की हिस्ट्री का chapter two nationalism in India इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। उससे पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड और इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मुझे जब Delhi Knowledge Track के इस initiative donate your time for nation building के बारे में पता चला तो मुझे उस समय की याद आई जब मैं कॉलेज में और इंजीनियरिंग के दौरान, एमबीए के दौरान अपने दोस्तों को पढ़ाया करता था। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता था और अच्छी फीलिंग आती थी कि मैं किसी की मदद कर पा रहा हूँ अपनी नॉलेज के थ्रू। साथ ही साथ जब मैं जॉब कर रहा था तब भी NGO संस्थाओं के माध्यम से स्कूली बच्चों को भी पढ़ाया करता था। तो उस समय जो खुशी मिलती थी उसका कोई वैल्यू नहीं है और मैं चाहता हूँ कि वो खुशी सेम मैं वापस से उसकी अनुभूति करूँ और उसके लिए मुझे Delhi Knowledge Track के इस इनिशिएटिव के साथ जुड़ने का मौका मिला। उसके लिए मैं Delhi Knowledge Track की टीम का धन्यवाद करता हूँ और आज आपके सामने हिस्ट्री का nationalism in India इस चैप्टर के ऊपर डिस्कशन करना शुरू करता हूँ। Nationalism in India से पहले हमारे लिए ये भी ज़रूरी है कि नेशनलिज्म की शुरुआत कैसे हुई थी और मॉडर्न नेशनलिज्म कहाँ से आया था। तो मॉडर्न नेशनलिज्म यूरोप से स्टार्ट हुआ था जब नेशन स्टेट्स बनना शुरू हुए थे, और जब नेशन स्टेट्स बने तो लोगों की जो अंडरस्टैंडिंग थी कि वो कौन है, हू दे वर, उनकी क्या आइडेंटिटी है, क्या उनका कोई सेंस ऑफ बिलोंगिंग है, ये उनको मालूम होने लगा। और वो आइडेंटिटी किस तरह से शेप में आई, कुछ नए सिंबल्स, आइकन्स, नए नए गाने जो पेट्रियोटिक सॉन्ग्स थे, नए कुछ आइडियाज़ आए, और इन सब का रिज़ल्ट क्या हुआ, नई बाउंड्रीज बनी of communities, not just of nation states but also of communities. इसलिए हम देखते हैं कि यूरोप में कई ऐसे नेशन स्टेट्स हैं जो कम्युनिटीज़ की आइडेंटिटीज़ के बेसिस पे बने। फॉर एग्जांपल एथनिक आइडेंटिटीज़ हो सकती हैं या लैंग्वेज के बेस पे आइडेंटिटीज़ हो सकती हैं, उनके बेसिस पर ही एक नई आइडेंटिटी एक नेशन को मिली और वो एक नेशन स्टेट के रूप में उभर के आया। तो ये मॉडर्न नेशनलिज्म की शुरुआत थी। अब nationalism in india में कैसे आया और कैसे उसकी शुरुआत हुई, तो इंडिया में नेशनलिज्म जो है वो एंटी कॉलोनियल मूवमेंट के साथ काफ़ी ज़्यादा जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि एंटी कॉलोनियल मूवमेंट में हमारे अंदर एक यूनिटी की भावना आई थी कि स्ट्रगल के टाइम पर भी हम यूनाइटेड थे और स्ट्रगल की वजह से ही हम यूनाइटेड थे। उस वजह से वो जो एंटी कॉलोनियल फीलिंग थी that translated into the feeling of nationalism. और यूनिटी क्यों आई हमारे अंदर? क्योंकि all of our were being oppressed. तो वो जो सेंस ऑफ बीइंग ऑप्रेस्ड था कॉलोनिज्म के अंदर, उस ऑपरेशन की वजह से भी हमारे अंदर यूनिटी आई और उस यूनिटी की वजह से एक शेयर्ड बॉन्ड हमने डेवलप किया, जो बहुत सारे जो वेरिंग ग्रुप्स थे, डिफरेंट क्लासेस थे, डिफरेंट सेक्शंस थे सोसाइटी के, उन सबको बांध के रखा उस बॉन्ड ने। तो वो शेयर्ड बॉन्ड ही फिर अल्टीमेटली इंडिया का जो Nationalism है उसमें ट्रांसलेट हुआ। बट हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि वो जो यूनिटी थी हमारी, वो बिना किसी कॉन्फ्लिक्ट के नहीं थी। काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स थे कई ग्रुप्स के अंदर। और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट फीचर था Nationalism का, वो था कि बहुत मास प्रोसेशंस निकलने लगे थे स्ट्रीट्स पर during the entire course of Nationalism. इसके बाद अगर हम बात करें तो कैसे वो Nationalism उभर कर आया और क्या-क्या मूवमेंट उसमें हुए Nationalism में, तो अगर हम 1915 से शुरुआत करें, जनवरी 1915, जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से वापस आए, वहाँ पर उन्होंने रेसिस्ट रजीम के अगेंस्ट सत्याग्रह को काफ़ी अच्छे से टेस्ट किया और सत्याग्रह की सक्सेस को ही उन्होंने चाहा कि वो रिपीट करें इंडिया में भी। और उस सत्याग्रह के बारे में जो गांधी जी के विचार थे वो क्या थे कि satyagraha is not a passive resistance. Satyagraha एक बहुत ही इंटेंस एक्टिविटी है और इसके अंदर एक्टिव पार्टिसिपेशन चाहिए होता है। बट वो एक्टिव पार्टिसिपेशन एक ऐसा पार्टिसिपेशन है जिसमें masses would agitate and they would realise the power of truth, और ट्रुथ की सर्च में ही सत्य का आग्रह करेंगे। तो उस ट्रुथ की सर्च में सत्याग्रह करेंगे और फिजिकल फोर्स का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। तो गांधी जी ने नॉन वायलेंस को जो एक धर्म की तरह से प्रमोट किया, उसके पीछे सत्याग्रह का ही आइडिया था। तो सत्याग्रह में हम फिर कैसे हमारे दुश्मन के ऊपर विजय प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, हम उसकी कॉन्शियंस को अपील करते हैं, हम उसको ट्रुथ देखने के लिए परसुएड करते हैं। We are not forcing our enemies with the truth कि ये ट्रुथ है और आपको ये मानना होगा। We are persuading them with the power of our mass agitation, with the power of truth. तो इस आइडिया के साथ नेशनल मूवमेंट जो हमारा Nationalism का था वो शुरू हुआ और धीरे-धीरे वो non cooperation, civil disobedience movement की तरफ बढ़ता हुआ, क्विट इंडिया मूवमेंट और अल्टीमेटली हमारी इंडिपेंडेंस के रूप में उसका कंप्लीशन हुआ। तो 1915 के बाद धीरे-धीरे जो 1914 से 1918 का वर्ल्ड वॉर वन का पीरियड है, उसमें कुछ नई इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिचुएशंस सामने आई, जिसमें कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि वॉर के जो लोन्स थे कंट्रीज़ को लेने पड़ रहे थे, ब्रिटेन को और अलाइज को, उसके अलावा टैक्सेस भी राइज हो रहे थे, तो उसकी वजह से प्राइसेस इंक्रीज़ होने लगी और प्राइसेस ऑलमोस्ट डबल हो गई 1913 और 18 के बीच में। इसके अलावा फिर आफ्टर वॉर क्या हुआ, आफ्टर वॉर एक और फीचर था कि क्रॉप्स भी फेल हो गए, तो उसकी वजह से फूड शॉर्टेज होने लगी इंडिया में।
फेमीन मतलब सूखा हुआ, सूखा पड़ा, भुखमरी हुई। और एक बहुत इम्पोर्टेंट जो फीचर था उस दौरान का वो था इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक। जैसे अभी हम देख रहे हैं कोरोना वायरस एपिडेमिक, इसी तरह से उस टाइम पर एक इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक हुआ था, उसको स्पेनिश फ्लू भी बोला जाता है। और उसका इम्पैक्ट इतना ज़्यादा था कि सेंसस टू नाइनटीन ट्वेंटी वन के जो फिगर्स हैं वो बोलते हैं कि almost 1.2 to 1.3 crore people died because of famines and epidemic. और वर्ल्ड वॉर के टाइम पे एक और जो बहुत नेगेटिव फीचर देखने को आया था वो था फोर्स्ड रिक्रूटमेंट। इंडिया से भी, गाँवों से कई लोगों को फोर्सफुली रिक्रूट करके आर्मी में और वर्ल्ड वॉर वन में लड़ने के लिए भेजा गया। तो इन कुछ इकोनॉमिक पॉलिटिकल फैक्टर्स की वजह से एक रिसेंटमेंट था कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट, और ऑपरेशन तो था ही, तो ये oppression plus resentment resulted into a national movement, और वो नेशनल मूवमेंट 1919 में अल्टीमेटली कल्मिनेट हुआ और स्प्रेड हुआ नए एरियाज़ में, उसमें नए सोशल ग्रुप्स जुड़े और नए मोड्स ऑफ स्ट्रगल आए। और हम देखेंगे कि वो नए एरियाज़ कौन-कौन से थे, नए सोशल ग्रुप्स उसमें कौन से आए और क्या नए मोड्स ऑफ स्ट्रगल थे। तो सबसे पहले हम बात करें महात्मा गांधी और उनके सत्याग्रह की, तो 1970, 1917 में उन्होंने सबसे पहले चंपारण में, बिहार के चंपारण में जो सत्याग्रह किया, जिसको चंपारण सत्याग्रह की तरह भी जाना जाता है, उससे शुरुआत हुई। और उसमें उन्होंने जो वहाँ के पीजेंट्स थे, वहाँ के किसान थे, उनको इंस्पायर किया कि वहाँ के प्लांटेशन सिस्टम की जो प्रताड़नाएँ हैं उनका विरोध करें, वो उस प्लांटेशन सिस्टम के जो ऑपरेशंस हैं उनको अपोज करें, क्योंकि उस टाइम पे वहाँ इंडिगो का जो फोर्सफुल और डिस्क्रिमिनेटरी प्लांटेशन होता था वो वहाँ के किसानों के लिए बहुत ही दयनीय स्थिति में उनको उसने डाल दिया था। और उस दयनीय स्थिति से बाहर निकालने के लिए गांधी जी ने वहाँ के कुछ लीडर्स जैसे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनके साथ मिलकर चंपारण में सत्याग्रह किया। इसके बाद फिर वो खेड़ा में उसी साल गुजरात में वहाँ भी उन्होंने सत्याग्रह किया। वहाँ पे रीज़न था एक तो प्लेग और दूसरा क्रॉप फेलियर, उन दोनों की वजह से वहाँ के जो किसान थे वो काफ़ी परेशान थे और उस उस परेशानी को दूर करने के लिए खेड़ा सत्याग्रह का आयोजन किया। फिर अगले साल 1918 में गांधी जी ने अहमदाबाद में कॉटन मिल वर्कर्स के साथ भी सत्याग्रह किया और उनकी जो दयनीय स्थिति थी उससे उनको बाहर निकालने के लिए प्रेरित किया। अब इसी दौरान 1919 में रॉलेट एक्ट पास किया गया और रॉलेट एक्ट एक बहुत ही ज़्यादा ऑप्रेसिव एक्ट था। उसके अंदर कुछ ऐसे प्रोविजंस थे कि पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को रिप्रेस करेंगे और जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको दो साल तक के लिए डिटेंशन पे ले जाया जा सकता था, तो दो साल के लिए उनको बंदी बनाया जा सकता था रॉलेट एक्ट के अंडर। तो ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्रेसिव एक्ट था और इसके अगेंस्ट भी गांधी जी ने एक नेशन वाइड सत्याग्रह किया। तो पहले हमने जो देखे थे चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह या अहमदाबाद सत्याग्रह, ये उस एरिया, उस रीजन में लिमिटेड थे। बट जो 1919 का रॉलेट सत्याग्रह था वो एक नेशन वाइड सत्याग्रह था जो कि प्रपोज्ड रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट था। और ये सत्याग्रह का भी एक इंपॉर्टेंट फीचर ये ही था कि वो नॉन वायलेंट सिविल डिसोबीडियंस थी। और इसकी शुरुआत कैसे की गांधी जी ने, तो एक हड़ताल प्रपोज की जो कि 6 अप्रैल को हुई। और इसका फिर आउटकम क्या हुआ या जब ये शुरुआत हुई रॉलेट सत्याग्रह की तो उस दौरान क्या घटनाएँ घटी। तो एक तो बहुत इंपॉर्टेंट घटना जो हुई उस समय पे वो ये हुई कि अमृतसर में कुछ लोकल लीडर्स को अरेस्ट किया गया, गांधी जी को दिल्ली में घुसने से रोका गया। तो अब इस सब के चलते फिर 10 अप्रैल के दिन पुलिस ने एक पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर भी फायर कर दिया और उस पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर फायर करने की वजह से हिंसा थोड़ी भड़की और जनरल डायर ने मार्शल लॉ अप्लाई कर दिया। अब ये जो मार्शल लॉ था ये अमृतसर में अप्लाई किया गया, लेकिन क्योंकि ये 10 अप्रैल का समय था और 13 अप्रैल को बैसाखी का दिन था तो वहाँ मेला हर साल की तरह लगा। उस मेले में दूर दराज से और आसपास के गांव के लोग भी आए। अब कई लोग ऐसे थे जिनको उस मार्शल लॉ के बारे में जानकारी नहीं थी, they were unaware of that martial law. तो उनको ये भी नहीं पता था कि वहाँ नहीं जाना चाहिए या वहाँ से अगर पुलिस आती है या मिलिट्री आती है तो कैसे वहाँ से निकला जाएगा, क्योंकि जलियांवाला बाग की एग्ज़िट भी कोई नहीं थी, केवल एक ही एग्ज़िट थी, उसको जनरल डायर ने बंद कर दिया और मर्सीलेसली उन्होंने ऑर्डर किया कि जितने भी लोग हैं उन सब पे फायर किया जाए और उनको मारा जाए। क्यों? जनरल डायर के शब्दों में अगर देखें तो he wanted to produce a moral effect, but the actual reason was to create terror and awe in the peacefully protesting Indians. और इसके बाद फिर पूरे देश भर में स्ट्राइक्स हुई, पुलिस के साथ क्लैशेज हुए, गवर्नमेंट बिल्डिंग पर अटैक्स हुए और उसको फिर ब्रिटिशर्स ने ब्रूटल सप्रेशन के साथ रोकने की कोशिश की। और वो ब्रूटल सप्रेशन इतना ज़्यादा ब्रूटल था कि जो प्रोटेस्टर्स देखे जाते थे उनको ज़मीन पर नाक रगड़ने के लिए बोला जाता था या फिर रेंगने के लिए, क्रॉल करने के लिए बोला जाता था। तो इतना ज़्यादा ब्रूटैलिटी को देखते हुए गांधी जी ने उस मूवमेंट को फिर कॉल ऑफ कर लिया। तो हमने देखा कि रॉलेट सत्याग्रह किस तरह से अल्टीमेटली कॉल ऑफ करना पड़ा because of the brutality of the Britishers for trying to suppress it. और एक जो लिमिटेशन थी रॉलेट सत्याग्रह की वो ये भी थी कि वो सिटीज़ में और टाउन्स में ही केवल लिमिटेड था, रूरल एरियाज़ में, हिंटरलैंड में और इंटीरियर्स में नहीं पहुंच पाया था। और गांधी जी ने इसका और ज़्यादा नेशनल मूवमेंट को व्यापक बनाने के लिए एक और जिस विचार के ऊपर उन्होंने थोड़ा सा चिंतन मनन किया वो ये था कि हिंदुओं को और मुस्लिमों को कैसे साथ लाया जाए, और इसके लिए उन्हें अपॉर्चुनिटी दिखी खिलाफत इशू में, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन जब एंड हुआ तो उस टाइम पे ऑटोमन टर्की, जिसको कि वर्ल्ड ओवर इस्लाम की कैपिटल और इस्लाम के जो कैलिफेट था वो टर्की में माना जाता था, और उनकी डिफीट होने के साथ वर्ल्ड ओवर एक ये ऐसी फीलिंग आ गई थी कि इस्लाम के लिए बहुत ख़तरे की बात है। तो उस ख़तरे से बचने के लिए सभी जगह पे कुछ ना कुछ मेजर्स लिए जा रहे थे जो इस्लाम के फॉलोअर्स हैं उनके द्वारा, और इंडिया में भी एक खिलाफत कमेटी का गठन हुआ। बॉम्बे में ये गठित की गई थी 1919 के मार्च में, वर्ल्ड वॉर वन के बाद। और इसके जो लीडर्स थे सबसे इम्पोर्टेंट वो थे मोहम्मद अली और शौकत अली, जिनको अली बंधु या अली ब्रदर्स के नाम से भी जाना जाता है। तो इन्होंने महात्मा गांधी के साथ डिस्कस करके एक स्ट्रेटजी बनाई और खिलाफत मूवमेंट का जो आइडिया है वो वहाँ से डेवलप हुआ। और गांधी जी ने कैलकाटा सेशन जो था इंडियन नेशनल कांग्रेस का सितंबर 1920 का, उसमें ये प्रपोज़ किया और कांग्रेस के लीडर्स को कन्विंस किया कि वो नॉन कोऑपरेशन के साथ खिलाफत का इशू भी जोड़ लें। तो नॉन कोऑपरेशन जो है वो किस किस के सपोर्ट में किया जाएगा? दो चीज़ों के सपोर्ट में, स्वराज के सपोर्ट में और खिलाफत के सपोर्ट में। और सितंबर से दिसंबर का जो समय था वो बहुत ही ज़्यादा टसल वाला समय था। उस समय बहुत ज़्यादा खींचतान हुई कांग्रेस के लीडर्स के में आपस में ही, और अल्टीमेटली ये हुआ कि उन्होंने नागपुर सेशन जो था दिसंबर 1920 का, जो एनुअल सेशन होता है कांग्रेस का, उसमें नॉन कोऑपरेशन प्रोग्राम अडॉप्ट कर लिया गया, जिस तरह से गांधी जी ने बोला था। मतलब स्वराज और खिलाफत दोनों को हम सपोर्ट करेंगे। और इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की कुछ स्टेजेस बताई थी गांधी जी ने, जो स्टेजेस थी सरेंडर ऑफ टाइटल्स, मतलब कोई लोग जिनको सर या नाइटहुड की उपाधि दी गई है वो लोग अपने टाइटल्स सरेंडर करेंगे। और उसी तरह से अगर देखा जाए तो और भी बहुत सारे बॉयकॉट ऑर्गेनाइज़ किए गए, जैसे कि सिविल सर्विसेज में जो लोग इंडियंस थे वो सिविल सर्विसेज को बॉयकॉट करेंगे, जो आर्मी में थे, जो पुलिस में थे, जो वकील थे, कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते थे, वो सब अपनी प्रैक्टिसेस को बॉयकॉट करेंगे and they would not engage themselves in those government practices. Legislative councils का भी अपोजिशन हुआ, स्कूल्स एंड कॉलेजेस में स्टूडेंट्स ने जा, जाना बंद किया। साथ ही साथ फॉरेन गुड्स का भी बॉयकॉट हुआ। जो सबसे ज़्यादा विजिबल था वो फॉरेन गुड्स का बॉयकॉट था, क्योंकि फॉरेन क्लोथ उसको जलाया गया कई जगह पे, और भी जो फॉरेन गुड्स थे उनका कंजम्पशन, उनका यूज़ हमने करना बंद किया और उसको रिप्लेस किया हमने जहाँ तक पॉसिबल हुआ इंडियन गुड्स के साथ, जैसे कि फॉरेन क्लॉथ की जगह हमने खादी को प्रमोट किया।
तो ये जो मूवमेंट था ये दिसंबर 1920 में अडॉप्ट किया गया कांग्रेस सेशन में नागपुर में, और जनवरी 1921 में इसकी शुरुआत हुई। अब इस मूवमेंट में कई सारे सोशल ग्रुप्स आए, लेकिन उन सभी सोशल ग्रुप्स की सबकी अपनी अपनी एस्पिरेशंस थी। हर ग्रुप एक अलग सोच के साथ इस मूवमेंट के साथ जुड़ा था। सभी के मन में एक आज़ादी और देश के प्रति देशभक्ति वाली फीलिंग होने के साथ साथ अपनी खुद की जो दयनीय स्थिति थी ब्रिटिश रूल के अंडर, उससे बाहर आना, उससे एक आज़ादी प्राप्त करना, वो भी उनकी मंशा थी इस मूवमेंट के साथ जुड़ने के पीछे। तो जो स्वराज था उसका सबके लिए एक अलग मीनिंग था। अब जो ये मूवमेंट है ये टाउन्स में इसने अलग तरह से शेप लिया, रूरल एरियाज़ में अलग तरीके से शेप लिया। तो हम ये देखेंगे कि टाउन्स में किस किस तरह से ये इवॉल्व हुआ मूवमेंट, फिर रूरल एरियाज़ में किस तरह से इवॉल्व हुआ। तो अगर हम टाउन्स की बात करें तो यहाँ पे मिडिल क्लास ने मोस्टली पार्टिसिपेट किया था। मिडिल क्लास के अलावा स्टूडेंट्स थे, टीचर्स थे, लॉयर्स थे। यहाँ पर इलेक्शंस को बॉयकॉट किया। केवल एक जगह पे इलेक्शन को बॉयकॉट नहीं किया था, वो थी मद्रास। मद्रास में जस्टिस पार्टी, जो एक नॉन ब्राह्मण पार्टी के नाम से भी जानी जाती थी, उस पार्टी ने बोला कि हमें इलेक्शंस लड़ने हैं क्योंकि हम, हमारा अस्तित्व ही इन इलेक्शंस की वजह से है। तो उन्होंने केवल बॉयकॉट नहीं किया इलेक्शंस का, बाकी सबने बॉयकॉट किया। फॉरेन गुड्स को भी बॉयकॉट किया, फॉरेन क्लोथ को जलाया पब्लिक प्लेसेस में, जैसा मैंने पहले बोला, और फॉरेन क्लोथ को जलाने के साथ साथ खादी को भी प्रमोट किया। बट खादी के साथ हमारा एक जो चीज़ हमें ध्यान रखने की है वो ये है कि खादी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थी उस समय पे और हर कोई खादी को अफोर्ड नहीं कर सकता था। अब टाउन्स के बाद रूरल एरियाज़ में अगर हम देखें तो रूरल एरियाज़ में किस तरीके से ये रॉलेट सत्याग्रह के बाद जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट है उस, उसने किस तरीके से शेप लिया रूरल एरियाज़ में। तो जैसे टाउन्स में middle classes, students, teachers, lawyers ने पार्टिसिपेट किया, रूरल एरियाज़ में लार्जली पीजेंट्स एंड ट्राइबल्स ने पार्टिसिपेट किया। अब अगर हम एग्जांपल देखें अवध का, तो अवध में बाबा रामचंद्र जो कि एक संन्यासी थे, उन्होंने इस मूवमेंट को लीड किया। और वो मूवमेंट किसके अगेंस्ट था? डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट नहीं था, वो मूवमेंट था ज़मींदारों के अगेंस्ट, लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट। इस तरह से हमने और भी जो कुछ बंद देखे वो नाई धोबी के बंद थे, जो भी नाई या धो धोबी थे, वॉशरमैन और बार्बर्स, उन्होंने अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करना बंद कर दी। जून 1920 की अगर हम बात करें तो उस टाइम पे नेहरू जी ने भी कई विलेजेस का दौरा किया अवध के आसपास। फिर उसी साल अक्टूबर 1920 की बात करें तो अवध किसान सभा का फॉर्मुलेशन हुआ और नेहरू जी ने और राम रामचंद्र बाबा ने इसको हेड किया अक्टूबर 1920 में।
फिर नेक्स्ट ईयर 1921 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की एक्चुअल में स्टार्ट हुई, इससे पहले जो भी मूवमेंट हो रहे थे वो एक रॉलेट सत्याग्रह का ही एक्सटेंडेड वर्जन थे और नॉन कॉपरेशन को फुल फ्लेजेडली लॉन्च करने से पहले के छोटे मोटे और कुछ एरियाज़ में लिमिटेड मूवमेंट थे। बट 1921 की जब बात आई और non cooperation movement nation wide level पे फैला, तो उस समय पे वायलेंस जो भड़की उसमें कुछ तालुकदार के घर जलाए गए, कई मर्चेंट्स को अटैक किया गया, बाज़ार उनको लूटा गया। तो ये एक तरह से ये भी दर्शाता है कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत भले ही एक सत्याग्रह के रूप में हुई, गांधी जी ने पूरी कोशिश की कि उसको नॉन वायलेंट रखा जाए, बट अल्टीमेटली उसमें कहीं ना कहीं हिंसा भड़की। और उस हिंसा के भड़कने का एक और एग्जाम्पल अगर हम देखें तो वो हमें आंध्रा की गुदेम हिल्स से भी देखने को मिलता है, जहाँ पे एक मिलिटेंट गोरिल्ला मूवमेंट शुरू हो गया था अर्ली नाइनटीन ट्वेंटीज़ से। और इस मिलिटेंट गोरिल्ला मूवमेंट में जो एक सबसे इम्पोर्टेंट नाम हमें याद रखने की ज़रूरत है वो है अल्लूरी सीताराम राजू का। तो अल्लूरी सीताराम राजू जो थे वो ये क्लेम करते थे कि उनके पास कुछ स्पेशल पावर्स हैं, वो हील कर सकते हैं लोगों को, वो ठीक कर सकते हैं कुछ बीमारियों से। तो वो एक तरह से अपने आप को गॉड का एक इनकारनेशन बनाते बताते थे और वो खादी को तो प्रमोट करते थे बट उसके साथ वो वायलेंस को भी प्रमोट करते थे। वो ऐसा नहीं बोलते थे कि नॉन वायलेंस से हम नेशनलिज्म अचीव कर सकते हैं या इंडिपेंडेंस अचीव कर सकते हैं। उनका मानना था कि आज़ादी के लिए हमें वायलेंस तो करनी ही पड़ेगी because Britishers are violent and we can not get independence from them by being non violent. तो इस वजह से उनको कैप्चर किया गया और फिर अल्टीमेटली उनको 1924 में ब्रिटिशर्स ने एग्जीक्यूट किया। अब हमने टाउन्स और रूरल एरियाज़ में किस तरह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट सामने आया वो देखा। उसके अलावा प्लांटेशंस में भी एक अलग ही किस्म का नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट सामने आया। तो अगर हम असम की बात करें, वहाँ पे जो प्लांटेशन वर्कर्स थे उनके पास फ्रीली मूव करने का राइट उनका रिस्ट्रिक्टेड था, वो पूरी तरह से एक्सरसाइज नहीं कर पाते थे अपना ये राइट टू मूव फ्रीली। क्यों नहीं कर पाते थे? उसके पीछे इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट ऑफ 1859 था, जिसमें ऐसा बोला गया था कि अगर किसी भी प्लांटेशन वर्कर को उस प्लांटेशन से बाहर जाना है या अपना घर विज़िट करना है तो उसको एक परमिशन लेनी पड़ेगी, और आम तौर पर उनको ये परमिशन कभी भी नहीं दी जाती थी। तो इस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के दौरान वर्कर्स ने ये डिसाइड किया कि हम प्लांटेशंस को छोड़ के जाएंगे, और वो ऐसा करने के लिए और सब अपने अपने घरों की दिशा की ओर चलने लगे। पर रेलवेज़ में भी स्ट्राइक्स थी, जो स्टीमर्स चलते थे वाटरवेज से उनमें भी स्ट्राइक थी, तो वो सब भी बंद होने की वजह से वो लोग अपने घर पहुँचे ही नहीं और पुलिस ने उन्हें पकड़ा और and they were brutally beaten up.
तो इसी दौरान फिर अगले साल फरवरी 1922 में भी एक और वायलेंट घटना हुई। पुलिस के पुलिस के साथ एक वायलेंट क्लैश हुआ 1922 में गोरखपुर के चौरी चौरा में। और इसको हम चौरी चौरा हत्याकांड या चौरी चौरा कांड के नाम से भी जाने जाते हैं। और इस चौरी चौरा कांड के बाद ही गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को भी रोक दिया। तो नॉन कोऑपरेशन के बाद अब कैसे फिर सिविल डिसोबीडियंस की तरफ नेशनलिज्म या नेशनल मूवमेंट बढ़ा, उसकी अगर हम बात करें तो एक जो बहुत इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल फैक्टर उस टाइम पे था वो ये था कि कांग्रेस के अंदर ही कुछ लीडर्स ऐसे थे जो प्रोविंशियल काउंसिल के इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करना चाहते थे। 1924 में वो इलेक्शंस होने वाले थे और कांग्रेस के अंदर कुछ लीडर्स थे जो ये मानते थे कि काउंसिल के अंदर घुसकर ही ब्रिटिशर्स की जो पॉलिसीज़ हैं उनको अपोज़ किया जा सकता है। तो इन लीडर्स में जो बहुत ही प्रोमिनेंट नाम है वो हैं सी आर दास और मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पिताजी। तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू इन्होंने मिलके 1924 में ही स्वराज पार्टी का गठन किया और ये पार्टी कोई अलग से नई पार्टी नहीं बनी थी, ये कांग्रेस के अंदर ही एक पार्टी थी जिसका एम ये था कि वो काउंसिल्स में एंटर करेगी इलेक्शंस लड़के और ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ को अपोज करेगी। उसी समय पे जो कुछ यंगर लीडर्स थे जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, वो चाहते थे कि जो नेशनल मूवमेंट है वो रेडिकल मास एजिटेशन की तरह ही आगे बढ़े और फुल इंडिपेंडेंस की उन्होंने मांग करना शुरू कर दिया। वो नहीं चाहते थे कि काउंसिल्स में घुसा जाए और फिर ब्रिटिशर्स के ग़ुलाम रहते हुए ही उनकी पॉलिसीज़ को अपोज़ किया जाए। वो उनसे पूर्ण रूप से आज़ादी चाहते थे और जिसको हमने आगे चल के पूर्ण स्वराज के रूप में भी देखा। तो लेट नाइनटीन ट्वेंटीज़ में फिर अल्टीमेटली कुछ वर्ल्ड के फैक्टर्स वापस से आए, जैसे कि 1914 से 1918 के टाइम वर्ल्ड वॉर एक बहुत ही ज़्यादा डिसाइडिंग फैक्टर रहा। उस तरह से 1920s में, लेट 1920s में जो ग्रेट डिप्रेशन था, इकोनॉमिक डिप्रेशन, वो काफ़ी ज़्यादा डिसाइडिंग फैक्टर रहा ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ में भी और नेशनल मूवमेंट कैसे शेप हुआ उसमें भी। फॉर एग्जांपल ग्रेट डिप्रेशन के दौरान 1926 से 1930 तक एग्रीकल्चर की प्राइसेस गिरने लगी और 1930 में तो वो प्राइसेस ऑलमोस्ट कोलैप्स हो गई। तो जो किसान थे, जो टेनेंट फार्मर्स थे, वो सब रेवेन्यू जमा करने में या रेवेन्यू टैक्सेस पे करने में सक्षम नहीं थे। तो इसी दौरान एक और जो एक्सटर्नल फैक्टर सामने आया वो था साइमन कमीशन का गठन। साइमन कमीशन 1928 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बनाया था और इसका मेन पर्पस था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है इंडिया में उसको रिव्यू करना है कि वो कैसे फंक्शन कर रहा है। बट इस साइमन साइमन कमीशन की जो सबसे बड़ी कमी थी और जो सबसे ज़्यादा अपोज करने की वजह बना वो था कि इसमें कोई भी नॉन कोई भी इंडियन मेंबर प्रेजेंट नहीं था। तो ये कम्प्लीटली नॉन इंडियन कमीशन था।
और इस वजह से जितनी भी पार्टी थी उन सभी पार्टीज़ ने साइमन कमीशन का अपोजिशन किया। इन पार्टीज़ में कांग्रेस भी शामिल थी, इन पार्टीज़ में मुस्लिम लीग भी शामिल थी। और इन सभी पार्टीज़ ने इसको कैसे अपोज़ किया? पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशंस के साथ। तो जब ये मुंबई में आए तो गो बैक साइमन के नारों के साथ इनका अपोजिशन किया गया। बट साइमन कमीशन के अगेंस्ट जो डेमोन्स्ट्रेशंस थे उनमें एक दुखद घटना भी हुई कि लाला लाजपत राय जो कि पीसफुली डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे उनको कुछ इंजरीज आई और उन इंजरीज की वजह से उनकी मृत्यु हो गई। तो अल्टीमेटली फिर साइमन कमीशन का इस इतना ज़्यादा अपोजिशन देखने के बाद जो वाइसरॉय लॉर्ड इरविन थे उन्होंने ऑफ़र दिया एक कांग्रेस को और जो भी इंडियन लीडर्स थे उनको कि डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा इंडिया को और उस स्टेटस को फिर अल्टीमेटली रिव्यू करने के लिए और बाकी मांगों के लिए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की जाएगी। बट जैसा कि मैंने पहले बताया था कि कुछ जो यंग लीडर्स थे जवाहरलाल नेहरू या बोस, वो फुल इंडिपेंडेंस की मांग कर रहे थे। तो फुल इंडिपेंडेंस की मांग के अगेंस्ट डोमिनियन स्टेटस प्रोवाइड करना मतलब India would be a dominion या would be subsidiary of say the British crown, तो वो उनको मंजूर नहीं था। और उस नामंजूरी के चलते नेहरू की प्रेसिडेंसी में पूर्ण स्वराज की एक ऑफिशियल मांग रखी गई कांग्रेस के दिसंबर 1929 के लाहौर सेशन में। और इस टाइम पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो अनाउंस की गई कांग्रेस के इस सेशन में वो थी कि 26 जनवरी, जो जो भी अगली आने वाली 26 जनवरी है, ये दिसंबर में सेशन हुआ था 1929 में, तो 26 जनवरी 1930 को इंडिपेंडेंस डे की तरह मनाया जाएगा। इसी वजह से ये जो 26 जनवरी 1930 था उस दिन को इंडिपेंडेंस डे की तरह मनाए जाने के डिसीजन की वजह से हमने जो अपना कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया वो भी 1950 में जब किया तो 26 जनवरी को ही हमने अडॉप्ट किया। तो इसलिए ये डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। We did not become just a republic on 26 January 1950, but the first Independence Day that we celebrated even before becoming independent ultimately was on 26 January 1930. और 1930 की जब हम बात करते हैं तो उस समय पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत हुई। बट वो शुरुआत कैसे हुई, उसके पीछे का क्या मेन इंसिडेंट था या क्या मेन इवेंट था, वो था गांधी जी की सॉल्ट मार्च या फिर डांडी मार्च। ये सॉल्ट क्यों गांधी जी ने चुना? बिकॉज सॉल्ट एक ऐसी चीज़ है जो सभी सेक्शंस ऑफ सोसाइटी कंज्यूम करते थे। हर कोई नमक अपने खाने में कंज्यूम करता था, तो नमक एक बहुत ज़्यादा पावरफुल सिंबल की तरह उभर के आया 1930 की डांडी मार्च के दौरान।
उसका कुछ बैकग्राउंड ऐसा है कि जनवरी 31 1930 को गांधी जी ने एक लेटर लिखा था लॉर्ड अरविन को, जो कि वाइसरॉय थे, कि 11 डिमांड्स उनकी फुलफ़िल की जाएं 11 मार्च तक। तो थर्टी फर्स्ट मार्च को ये लेटर लिखा गांधी जी ने और लगभग फोर्टी डेज़ का टाइम दिया अरविंद को कि वो उन 11 डिमांड्स को फुलफ़िल करे। उन डिमांड्स में से एक डिमांड थी जो बहुत इंपॉर्टेंट डिमांड थी, वो थी सॉल्ट टैक्स को अबॉलिश करना। और जब ये डिमांड्स फुलफ़िल नहीं हुई 11 मार्च को, तो गांधी जी ने अपनी डांडी मार्च की यात्रा शुरू की उसके दो दिन बाद, और उसमें 78 वॉलंटियर्स उनके साथ आए। 240 माइल्स का उन्होंने रास्ता तय किया गांधी जी का जो साबरमती में आश्रम था वहाँ से लेकर डांडी कोस्ट तक, और ये यात्रा चली 24 दिन। तो 240 माइल्स उन्होंने 24 दिन में कवर किए, मतलब ऑलमोस्ट डेली वो लोग 10 माइल्स या 17 से 18 किलोमीटर डेली डिस्टेंस कवर करते थे। और अल्टीमेटली सिक्स अप्रैल 1930 को ये मार्च ख़त्म हुई, जब वो लोग डांडी पहुँचे और उन्होंने वहाँ पे जो समुद्र का पानी था उसको बॉयल करके उससे सॉल्ट मैन्युफैक्चर किया। और क्यों किया, ये दर्शा रहा था कि हम अपना नमक खुद बना सकते हैं और हमें सॉल्ट टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप सॉल्ट टैक्स अबॉलिश नहीं करोगे तो we will not obey your salt tax, we will disobey it. और वहाँ से शुरुआत हुई सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का एक जो डिस्टिंक्ट फीचर है या एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है, अगर कोई आपसे पूछे कि किस तरह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अलग हैं, तो हम बोलेंगे कि नॉन कोऑपरेशन में we were only not cooperating with whatever the Britishers were asking us to do, whereas in civil disobedience we would go one step ahead and we will break the laws. तो कुछ लॉज जो उस समय पे बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट थे, जैसे चौकीदारी टैक्स पीजेंट्स को पे करना पड़ता था एज अ प्रोटेक्शन मनी, वो नहीं पे किया। जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे उन्होंने फॉरेस्ट लॉज फॉलो नहीं किए, जैसे कि वो कई ऐसी रिस्ट्रिक्टेड जोन्स में जाने लगे जो अलाउड नहीं थी फॉरेस्ट लॉज के अंदर फॉर ग्रेजिंग पर्पसेज और फॉर गेटिंग फॉरेस्ट वुड। तो इस तरह से कई लॉज तोड़े गए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के against as a symbol of national movement. और इस समय पे अप्रैल में ही 1930 में खान अब्दुल गफ्फार खान को अरेस्ट किया गया। तो खान अब्दुल गफ्फार खान को अरेस्ट किया गया जब अप्रैल 1930 में शोलापुर के जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स थे उन्होंने इससे इसके रिएक्शन में कई जगह पे पुलिस पोस्ट को और जो भी गवर्नमेंट सिंबल्स थे, रेलवेज़, इस तरह की बिल्डिंग्स को अटैक किया। और नतीजा ये हुआ कि इस मूवमेंट को सप्रेस करने के लिए one lakh people were arrested. तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना बड़ा मूवमेंट रहा होगा जिसमें एक लाख लोगों को तो अरेस्ट ही कर लिया गया था। तो जब ऐसा हुआ तो Gandhi ji again had to call off the movement. और इस जर्नी के दौरान जो अप्रैल तक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट पहुंचा और कॉल ऑफ करना पड़ा उसके बाद, उससे पहले का एक जो हम फैक्टर देखें वो ये भी रहा था कि जो गांधी अरविंद पैक्ट हुआ था मार्च में, मार्च फाइव नाइनटीन थर्टी वन को, वो उसमें कुछ शर्तें रखी गई थी। तो अरविंद ने ऐसा बोला कि कांग्रेस या at least Gandhi ji round table conference में पार्टिसिपेट करें, और गांधी जी ने बोला कि इसके बदले में पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ना पड़ेगा। तो British government agreed to relieve the political prisoners और release the political prisoners and Gandhi agreed to attend the round table conference जो कि दिसंबर 1931 में होने वाली थी लंदन में। तो कांग्रेस सहमत नहीं थी गांधी जी से, वो नहीं चाहते थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करना। वो पूर्ण स्वराज की डिमांड कर चुके थे ऑलरेडी लाहौर सेशन दिसंबर 1931 में ही। तो गांधी जी ने अटेंड की round table conference, but Gandhi ji की भी जो वार्तालाप थी अरविंद के साथ वो किसी भी कंक्लूजन पे नहीं पहुंची and the negotiations broke down. तो जब गांधी जी वापस आए इंडिया से, उस समय तक गफ्फार खान अरेस्ट हो चुके थे, नेहरू जी भी जेल में थे, कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया था। तो गांधी जी ने सोचा कि इसको काउंटर करने के लिए क्या किया जाए, तो उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रीलॉन्च किया। लेकिन फिर 1934 आते आते सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ने भी अपना मोमेंटम खो दिया। अब 1931 में जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, गांधी अरविंद पैक्ट हुआ, उसमें पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ने की बात भी हुई। तो जब हम पॉपुलर डिस्कोर्स में देखते हैं, मूवीज़ में, न्यूज़ चैनल्स में, न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हैं, तो भगत सिंह की जब भी बात आती है तो एक ये मानना है एक सेक्शन का कि गांधी जी अगर चाहते तो भगत सिंह की फांसी रुकवा सकते थे, या गांधी जी अगर चाहते तो उनको फांसी पे चढ़ने से बचा सकते थे। तो इसका आंसर हमारे चैप्टर्स में पूरी तरह से नहीं दिया जाता है, बट अगर आपको भी ये उत्सुकता है और आप ये जानना चाहते हैं तो इससे जुड़े कुछ जो उस समय के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो कुछ गांधी जी ने लेटर लिखा था अरविंद को, वो सब आप गांधी स्मृति जो नई दिल्ली में एक म्यूज़ियम है, वहाँ अगर आपको कभी जाने का मौका मिले तो वहाँ जाकर आप पढ़ सकते हैं और आपको उस सवाल का जवाब स्वयं कुछ हद तक मिल जाएगा। तो कुछ जो पॉपुलर धारणाएं हैं उनमें बिलीव ना करते हुए एक साइंटिफिक टेम्पर के साथ और एक हिस्ट्री के स्टूडेंट के तौर पर इन चीज़ों को स्टडी कीजिए और उनको मानिए। तो भगत सिंह के बारे में जब अगर हम बात करते हैं तो वो जाने जाते हैं हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के गठन के लिए। 1928 में इस हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन हुआ। नई दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में एक मीटिंग हुई थी जब इसका गठन हुआ, और भगत सिंह के साथ जो इम्पोर्टेंट लीडर्स और थे वो थे जतिन दास और अजय घोष। तो इन तीन लीडर्स के अंडर एच एस आर ए का गठन हुआ और इन्होंने वायलेंट मीन से एक रिवॉल्यूशन क्रिएट करते हुए इंडिपेंडेंस अचीव करने को अपना मेथड माना। तो अप्रैल 1921 में ये अपने एक पीक पर पहुंचा, एच एस आर ए का जो रिवॉल्यूशन था, और भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त इन दोनों ने मिलकर लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंका। बट वो बॉम्ब जिस जगह पर फेंका उसको काफ़ी ध्यान से, काफ़ी देखकर ऐसी जगह चूज़ करके फेंका जहाँ कोई भी ना हो, और अगर वो बॉम्ब वहाँ फटता भी है तो उससे किसी को हानि ना पहुँचे। तो वायलेंस थी बट वो किसी को हार्म करने के लिए नहीं थी। और भगत सिंह के शब्दों में अगर हम खुद पढ़ें तो उन्होंने बोला था, he did not want to glorify the cult of bomb and pistol, he did not want to do that, he only wanted a revolution in the society. और वो रिवॉल्यूशन मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं वो क्रांति भगत सिंह अपने छोटे से जीवन में वो क्रांति लेकर आए, और भले ही वो एक बहुत ही कम उम्र में, 23 साल की उम्र में शहीद हुए, बट वो जो रिवॉल्यूशन, जो क्रांति लेकर आना चाहते थे, वो उस छोटी सी ज़िंदगी में वो लेकर आने में सफल हुए। अब अगर हम बात करें कि सी डी एम जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था हमारा, उसमें किस किस ने पार्टिसिपेट किया, हमने बोला कि various social groups participated in it. So who were those social groups और उनका किस तरह का पार्टिसिपेशन था, अगर हम उसको समझने की कोशिश करें तो हमारे सामने पांच ऐसे सोशल ग्रुप्स प्रोमिनेंटली उभर कर आते हैं, जिसमें से एक थे रिच पीजेंट कम्युनिटीज़, एक थे poor peasantry, business classes, women and industrial working class. तो जो रिच पीजेंट्स थे उनमें से सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट थे गुजरात के पाटीदार्स या फिर यूपी के जाट्स। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक्टिव इन्वॉल्वमेंट शो किया, ये बहुत ही ज़्यादा एंथुसियास्टिक सपोर्टर्स थे। इन्होंने अपनी कम्युनिटीज़ को भी ऑर्गेनाइज़ किया। कई लोग जब सपोर्ट नहीं करना चाहते थे तो उनको भी कन्विंस कर कर ये मूवमेंट का हिस्सा बनाने में सफल रहे। पर जब मूवमेंट को 1931 में कॉल ऑफ करना पड़ा गांधी जी को, उस समय पे ये थोड़े से डिसअपॉइंट हुए, और इसी वजह से जब 1934 में रीलॉन्च हुआ तो इनका उतना ज़्यादा सपोर्ट देखने को नहीं मिला। अब अगर हम बात करें पुअर पीजेंट्री की, तो वो रिच पीजेंट्री का जो मेन एम था वो था रेवेन्यू को कम करना। Poor peasantry was not interested in lowering of revenue. ये क्या चाहते थे, ये रेडिकल मूवमेंट्स का हिस्सा बने, सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट जिन रेडिकल मूवमेंट्स को ड्राइव कर रहे थे उनका हिस्सा बने। बट इनकी जो नो रेंट वाली कैंपेन्स थी, नो रेंट का क्या मतलब है, इनमें से ज़्यादातर लोग टेनेंट फार्मर्स थे, किसी और के ज़मीन पर खेती करते थे, किराया भी देना पड़ता था इन, इन्हें उसका। तो ये चाहते थे कि इनको कोई रेंट पे ना करना पड़े। तो ये जो नो रेंट कैंपेन्स थी पुअर पीजेंट्री की, कांग्रेस उसको फुली फुली सपोर्ट नहीं कर रही थी। इस वजह से पुअर पीजेंट्री का भी उतना ज़्यादा सपोर्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में नहीं मिला कांग्रेस को।
और अगर हम बात करें बिजनेस क्लासेस की, तो बिजनेस क्लासेस क्या चाहते थे? वो चाहते थे कि जो ब्रिटिशर्स बिजनेस पॉलिसीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लेकर आ रहे हैं वो रिस्ट्रिक्शंस ख़त्म हो, फॉरेन गुड्स का जो इम्पोर्ट किया जा रहा है वो इम्पोर्ट बंद हो। और इसके चलते इन्होंने दो बॉडीज़ का गठन किया, जिसमें से आई आई सी सी 1921 में फॉर्म हुई और फिक्की जो हम आज के समय में भी देखते हैं वो 1927 में फॉर्म हुई। और जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे बिजनेस क्लासेस की तरफ से वो थे पुरुषोत्तम दास ठाकुरदास और जी डी बिरला। और इनिशियली इन्होंने सपोर्ट किया, but since they were businessman and they wanted their businesses to continue functioning, उनको अपना सपोर्ट वापस लेना पड़ा और अपने बिजनेसेस वापस से शुरू करने पड़े। इसके बाद अगर हम आए इंडस्ट्रियल वर्किंग क्लास पे, तो लार्जली इंडस्ट्रियल वर्किंग क्लास इस मूवमेंट से दूर रही, उन्होंने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया। बट कुछ कुछ जगह पे नागपुर और आसपास के एरियाज़ में इंडस्ट्रियल वर्किंग क्लास ने सपोर्ट किया। रेलवेज़ की स्ट्राइक हुई 1930 में वन में, जो डॉक वर्कर्स थे उन्होंने भी 1932 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए स्ट्राइक की। और छोटा नागपुर की जो टिन माइंस थी वहाँ के जो वर्कर्स थे उन्होंने गांधी कैप्स पहनकर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का सपोर्ट किया। ये कुछ कुछ वैसा ही है जैसा 2011 में इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट में लोगों ने अन्ना हज़ारे की टोपियाँ पहनी थी और मैं हूँ अन्ना के नारे लगाए थे। ठीक उसी तरह छोटा नागपुर के टिन माइंस के वर्कर्स ने गांधी टोपी पहनकर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में अपना सपोर्ट जाहिर किया था। और लास्टली अगर हम बात करें सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन जिसने पार्टिसिपेट किया था वो थी विमेन, और लार्ज स्केल पे ये पार्टिसिपेशन देखने को मिला था। और विमेन के अंदर भी अगर हम इस सेक्शन के अंदर बात करें तो अर्बन एरियाज़ में जो हाई कास्ट फैमिलीज से आने वाली विमेन थी उन्होंने पार्टिसिपेट किया, और रूरल एरियाज़ में जो रिच पीजेंट हाउस होल्ड्स थे उनकी महिलाओं ने पार्टिसिपेट किया। तो अर्बन हाउस होल्ड में लो कास्ट फैमिलीज़ का उतना ज़्यादा पार्टिसिपेशन नहीं देखने को मिला, और रूरल एरियाज़ में जो पुअर पीजेंट हाउस होल्ड्स की महिलाएँ थी उनका पार्टिसिपेशन देखने को नहीं मिला। और जो एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट हमें इससे देखने को मिलता है या समझने को मिलता है वो ये था कि विमेन ने नेशन की जो सर्विस है उसको एक सेक्रेड कॉल ऑफ ड्यूटी की तरह माना। मतलब एक पवित्र हमारा धर्म है कि हमें अपने देश की सेवा करनी है। इस भावना के साथ जितनी भी महिलाएं थीं हमारे देश की, उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की अगर लिमिट्स की हम बात करें तो सबसे बड़ी जो इसकी लिमिट थी वो यही थी कि सभी सोशल ग्रुप्स ने एक तो बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा नहीं लिया। कई सोशल ग्रुप्स थे जिनका हिस्सा बहुत ही लिमिटेड था और बहुत ही ज़्यादा कम समय के लिए था। वो उतने ज़्यादा एंथुजियास्टिक शुरू से भी नहीं थे। फिर जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को एक बार कॉल ऑफ किया, फिर दोबारा लॉन्च किया, तो वो उतने ज़्यादा मूव हुए भी नहीं। क्यों नहीं हुए? क्योंकि जो स्वराज का कॉन्सेप्ट था वो उनके लिए एब्स्ट्रैक्ट था। किससे आज़ादी चाह रहे थे हम? अपना राज अपना राज करना चाह रहे हैं तो किसके ऊपर करना चाह रहे हैं? क्या उनकी जो परिस्थितियाँ हैं, जो दयनीय स्थिति थी उनकी उस समय, उससे उन्हें आज़ादी मिलेगी या नहीं, ये उनका मेन उस टाइम पर कंसर्न था। तो स्वराज को हम उतना ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं कर पाए शायद, और इस वजह से कुछ सोशल ग्रुप्स इस मूवमेंट से जुड़ने से बचे रह गए। उन सोशल ग्रुप्स में से एक जो बहुत इम्पोर्टेंट सोशल ग्रुप है वो था अनटचेबल्स का। तो अनटचेबल्स जो सेक्शन थे, they started calling themselves Dalit and oppressed 1930s में, और गांधी जी ने उनको एक नया नाम दिया जो था हरिजन। हरिजन मतलब पीपल ऑफ द गॉड. तो गांधी जी ने हरिजन्स के लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट जो काम किया वो ये था कि उन्होंने उनकी टेम्पल्स में, वेल्स में, पब्लिक प्लेसेस हो गई, स्कूल्स हो गए, इन सब में उनकी एंट्री के लिए सत्याग्रह ऑर्गेनाइज़ किया, और इस तरह से वो हरिजन्स को भी इस मूवमेंट से जोड़ने में कुछ हद तक सफल हुए। और जब हरिजन्स या फिर अगर अनटचेबल्स बोलें, since they started calling themselves as Dalit and oppressed, they started mobilizing themselves as a political group, not just as a social group. So they started demanding for reserved seats in educational institutions. और उसके साथ एक और उनकी जो डिमांड थी वो थी सेपरेट इलेक्टोरेट। तो इनकी दो डिमांड थी, एक थी रिजर्व्ड सीट्स की डिमांड और एक थी सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड। और इनको सपोर्ट करने के लिए या लीड करने के लिए जो एक सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट लीडर थे वो थे doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ने दलित्स को या शेड्यूल कास्ट जैसा कि उनको आगे चल के जाना जाने लगा, उनको डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन 1930 में ये एक एसोसिएशन उनका फॉर्म किया, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन, और इसके थ्रू उनको ऑर्गेनाइज और मोबिलाइज़ किया। और इसके अगेंस्ट ही गांधी जी जो थे वो चाहते थे कि सेपरेट इलेक्टोरेट की जो डिमांड है वो फुलफ़िल ना हो। गांधी जी का ऐसा मानना था कि अगर हमें नेशनल मूवमेंट को उसके अल्टीमेट गोल तक ले जाना है और अल्टीमेटली एक इंडिपेंडेंट इंडिया बनाना है तो हमें इंटीग्रेटेड सोसाइटी की तरह आगे बढ़ना है। 1919 में खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को गांधी जी ने जोड़ा, तब हमने देखा कि वो हिंदूज़ और मुस्लिम्स को एक साथ लेकर आना चाह रहे थे। ठीक उसी तरह वो नहीं चाहते थे कि जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं या बैकवर्ड क्लासेस हैं या जो दलित्स हैं वो एक अलग क्लास की तरह या एक अलग सेक्शन ऑफ सोसाइटी की तरह रहें और जुड़कर ना रहें। तो इंटीग्रेटेड वे में अगर हम आगे बढ़ें, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर आगे बढ़ें, वो गांधी जी का एम था। इस वजह से उन्होंने अंबेडकर जी की जो एक डिमांड थी सेपरेट इलेक्टोरेट की, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, उसमें उसको अपोज़ किया। और जब गांधी जी की बात नहीं मानी गई और ऐसा मान लिया गया कि अंबेडकर की बात के साथ जाया जाएगा और डिप्रेस्ड क्लासेस बनेंगी, सेपरेट इलेक्टोरेट उनको एक दिया जाएगा, मतलब जहाँ केवल डिप्रेस्ड क्लासेस वाले ही वोटर्स होंगे और वो उन्हीं में से डिप्रेस्ड क्लासेस में से ही किसी को वोट करके आगे पहुँचाएंगे। तो उस बात को जब उस डिमांड को मान लिया गया तो गांधी जी ने एक आमरण अनशन किया, फास्ट अनटू डेथ। और इस बात को देखते हुए अंबेडकर जी ने भी गांधी जी की बात को माना और उन दोनों के बीच में एक पूना पैक्ट साइन हुआ सितंबर 1932 में। और उस पूना पैक्ट के तहत ये एक अग्रीमेंट, इस अग्रीमेंट तक पहुँचे कि पार्ली जो प्रोविंशियल काउंसिल्स हैं या सेंट्रल काउंसिल है, सेंट्रल असेंबली है, उसमें सीट्स तो रिजर्व होंगी डिप्रेस्ड क्लासेस की, बट जो इलेक्टोरेट होगा वो जनरल इलेक्टोरेट होगा। मतलब एक पर्टिकुलर किसी सीट पे that seat would be reserved for a depressed classes candidate, but उसके लिए वोट सभी लोग करेंगे, सभी क्लासेस के लोग करेंगे, तो एक जनरल इलेक्टोरेट रहेगा। तो ये बात हमने की कि एक इंपॉर्टेंट सोशल ग्रुप जिसने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में उतना ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया था, उस तरह से दूसरा ही एक सोशल ग्रुप या एक सेक्शन था जिसका उतना ज़्यादा पार्टिसिपेशन नहीं देखने को मिला था, वो थे Muslim political organisations. Muslim political organisations का रिस्पॉन्स भी काफ़ी ज़्यादा ल्यूकवार्म था। क्यों था? क्योंकि वो कांग्रेस से ही एलिनिएटेड थे और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को ड्राइव चूँकि कांग्रेस ही कर रही थी एंड गांधी जी थ्रू कांग्रेस कर रहे थे, तो मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन उससे थोड़ा सा अलग ही रहे। तो मोहम्मद अली जिन्ना जो उस टाइम तक मुस्लिम लीग के एक इंपॉर्टेंट लीडर बन चुके थे, he was willing to give up the demand of separate electorate, but वो ये चाहते थे कि सीट्स एटलीस्ट रिजर्व हों सेंट्रल असेंबली में, साथ ही साथ जो मुस्लिम डोमिनेटेड या मुस्लिम मेजॉरिटी ब्रिटिश प्रोविंसेस हैं जैसे कि बंगाल या पंजाब, वहाँ पर उनकी पॉपुलेशन के प्रपोर्शन में मुस्लिम्स को सीट्स दी जाएं। जैसे कि बंगाल में जितनी परसेंटेज पॉपुलेशन है तो बंगाल की सीट्स में से उतनी परसेंटेज सीट्स मुस्लिम्स को दी जाएं। पंजाब में जितनी परसेंटेज मुस्लिम पॉपुलेशन है, पंजाब में उतनी परसेंटेज सीट्स मुस्लिम पॉपुलेशन को दी जाएं। तो ये डिमांड रखी जिन्ना ने। बट 1928 में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई, वहाँ पर कुछ कॉम्प्रोमाइज़ होने के आसार नज़र आए, बट हिंदू महासभा के एम आर जयकर, उन्होंने इसको स्ट्रांगली अपोज़ किया और उसके बाद ये जो कॉम्प्रोमाइज़ होना था मुस्लिम लीग और और भी जो मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस थे उनमें और कांग्रेस में, वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सका। तो इस वजह से फिर आगे चल के 1930 के बाद जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ तो उसमें मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने उतना अच्छे से पार्टिसिपेट नहीं किया। और इसी दौरान 1930 का समय था जब मोहम्मद इकबाल उन्होंने एक फ़िलासफ़ी दी, उन्होंने एक आइडिया दिया कि मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट तो लेकर ही रहना होगा और उस सेपरेट इलेक्टोरेट का उनका जो आइडिया था उसी के बेसिस पे उन्होंने एक इंटेलेक्चुअल जस्टिफिकेशन भी दिया पाकिस्तान का। तो पाकिस्तान की जो थ्योरी है या टू नेशन थ्योरी है वो आगे चल के, हालांकि हम देखते हैं कि मुस्लिम लीग और मोहम्मद अली जिन्ना ने उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया, बट उसके जो बीज थे, जो सीड्स थे, वो इस मोहम्मद इकबाल की ये जो कम्युनलिज्म की फ़िलासफ़ी थी इसमें ही उसके सीड्स थे और इसी से वो फिर अल्टीमेटली जाके इवॉल्व हुई थी, क्योंकि इसमें उन्होंने बात की थी एक Muslim India within India. तो Muslim India within India का जो आइडिया था वो ही अल्टीमेटली जाके Pakistan as a separate independent nation for Muslims में कल्मिनेट हुआ पार्टीशन के टाइम। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी ख़त्म हुआ, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भी ख़त्म हुआ। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में हिंदूज़ और मुस्लिम्स को और various social groups, various social sections को साथ में लाने की कोशिशें की गई। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में भी हमने देखा अलग अलग सेक्शंस ऑफ सोसाइटीज़ ने पार्टिसिपेट किया, किसी ने ज़्यादा किया, किसी ने कम किया। तो अल्टीमेटली इसके बाद वो जो एक कलेक्टिव बिलोंगिंग का सेंस है वो कैसे आया और वो कैसे नेशनलिज्म में ट्रांसलेट हुआ, जो कि इस चैप्टर का मेन एजेंडा है। तो नेशनलिज्म जो था उसका बेसिक आइडिया जैसे हमने देखा था वो यही था कि हर कोई ऐसा महसूस करे कि वो एक ही नेशन का हिस्सा है, मतलब उनमें एक यूनिटी हो जो उनको बाइंड करके रखे। तो वो हमने देखा कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के दौरान एक यूनिफाइड स्ट्रगल का एक्सपीरियंस हुआ अलग अलग सेक्शंस ऑफ सोसाइटी को। यूनिफाइड स्ट्रगल्स के साथ कई कल्चरल प्रोसेसेस के थ्रू भी वो गुजरे, ना केवल इन मूवमेंट्स के दौरान बल्कि पूरी हिस्ट्री में अगर हम देखें तो एक कॉमन कल्चरल प्रोसेस जिनमें डाइवर्सिटी रही है बट उनके थ्रू गुजरते हुए इंडिया जैसा भी उस समय था वैसा बना। तो उन यूनिफाइड स्ट्रगल्स और कल्चरल प्रोसेसेस के चलते एक यूनिटी वाली फीलिंग आई, एक सेम नेशन वाली और एक कलेक्टिव बिलोंगिंग वाली फीलिंग इंडियंस के अंदर आई। और कुछ सिंबल्स जो थे या कुछ मेन एलिमेंट थे इन कल्चरल प्रोसेसेस के, वो हैं हमारी एक कॉमन हिस्ट्री, हमारे कुछ कॉमन सिंबल्स, फिक्शन, हमारे फोकलोर जो हम कहानियाँ और फोक सॉन्ग्स, फोक ड्रामा सुनते हैं, और उसके अलावा कुछ पॉपुलर प्रिंट्स या कुछ एपिक्स जो हमारी स्पिरिचुअल स्क्रिप्चर्स हैं वो सब। तो ये सारे मिलकर एक कल्चरल बाइंडिंग फोर्स की तरह इन्होंने काम किया और हमें एक कलेक्टिव बिलोंगिंग की फीलिंग इन्होंने प्रोवाइड की। और इस कलेक्टिव बिलोंगिंग के बाद ही एक नेशन की एक इंडियन नेशन की आइडेंटिटी बनी। तो आइडेंटिटी जब भी बनती है किसी नेशन की तो वो मोर और लेस लार्जली किसी एक फिगर या किसी एक इमेज के फॉर्म में बनती है। और इंडिया की जो आइडेंटिटी बनी थी वो बनी थी भारत माता की इमेज के फॉर्म में। तो भारत माता की इमेज या एक फिगर का आइडिया कहाँ से आया या ये पॉपुलर कहाँ से हुआ भारत माता का आइडिया? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने जब 1870s में वंदे मातरम लिखा था तो वो एक उद्बोधना थी भारत माता की ओर, वंदे मातरम मतलब माता को हम वंदन करते हैं। तो वो भारत माता का आइडिया बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के वंदे मातरम से आया और फिर वो अवनींद्र नाथ टैगोर की जो एक भारत माता की पेंटिंग थी उसमें ट्रांसलेट हुआ। इस पेंटिंग में भारत माता को दिखाया गया है एक डिवाइन और एक स्पिरिचुअल फिगर के फॉर्म में, जिसमें वो एक हाथ में एक बुक पकड़ी है, एक हाथ में उन्होंने एक माला पकड़ी है, एक हाथ में उन्होंने कुछ ग्रेन्स, कुछ अनाज पकड़े हैं। तो इस तरह से वो डिवाइन डिवाइननेस को भी रिप्रेजेंट कर रही हैं, स्पिरिचुअलिटी को भी रिप्रेजेंट कर रही हैं और एक गिवर मदर फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो वहाँ से वो जो मदर फिगर है उसको डिवोशन की फीलिंग में ट्रांसलेट किया गया और वो जो डिवोशन जो भी शो करेगा वो नेशनलिज्म शो करेगा। तो devotion to mother figure became an evidence of nationalism. और वो हम आज के समय में भी देखते हैं कि जब भी नेशनलिज्म की बात आती है तो भारत माता की जय के नारे लगाए जाते हैं। और वो क्यों लगाने ज़्यादा ज़रूरी हैं या वो नारे सुनकर हमें क्यों नेशनलिज्म की एक फीलिंग आती है, क्योंकि उसका ओरिजिन इस तरह से हुआ था कि वो एक स्पिरिचुअल और डिवाइन मदर हैं जिन्होंने हमें नॉलेज दी, जिन्होंने हमें खाने के लिए अनाज दिया, जिन्होंने हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड की। तो हमारा सब कुछ जब इस भारत माता से आ रहा है तो क्यों ना हम भारत माता को नमन करें। और इसी डिवोशन, इसी नेशनलिज्म का एक और जो दूसरा फॉर्म देखने को मिलता है वो मदर के लिए जो सेक्रीफाइस का फॉर्म आता है, जो हमारे ब्रेव सोल्जर्स अल्टीमेटली हमारे देश को बचाने के लिए, अपनी बॉर्डर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने देश की सोवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी के लिए जब अपनी जान तक भी गंवाने को तैयार हो जाते हैं और एक पल भी नहीं सोचते, तो वो जो सेक्रीफाइस का आइडिया आया है वो भी नेशनलिज्म से ही आया है। और दूसरा अगर एस्पेक्ट अगर हम अगर हम देखें नेशनलिज्म का तो वो हमें देखने को मिला इंडियन फोकलोर के रिवाइवल से भी। इंडियन फोकलोर का रिवाइवल कैसे हुआ? कई जो नेशनल मूवमेंट के लीडर्स थे उन्होंने गांव-गांव जाके फोक टेल्स जो हमारी थी उनकी रिकॉर्डिंग्स की। इवन रविंद्रनाथ टैगोर, उन्होंने कुछ जो बैलेड्स थे, राइम्स थी, मिथ्स थे, उनको कलेक्ट करना स्टार्ट किया और फिर उनको डिसेमिनेट किया।
साथ ही साथ हमने देखा कि जो स्वदेशी मूवमेंट था हमारा, जो ना केवल 1905 के स्वदेशी बॉयकॉट के रूप में आया, बल्कि पूरे नेशनल मूवमेंट में वो एक फ़ीचर की तरह रहा। तो उस समय पे हमने देखा कि बंगाल में ट्राई कलर एक फ्लैग आया था, जिसमें रेड, ग्रीन और येलो कलर्स थे और उसमें एट लोटस थे जो एट ब्रिटिश प्रोविंसेस को शो कर रहे थे और एक क्रिसेंट मून था जो हिंदूज़ और मुस्लिम्स की यूनिटी को शो कर रहा था। उसी तरह से 1921 में एक स्वराज फ्लैग जो गांधी जी ने डिज़ाइन किया, वो भी ट्राई कलर फ्लैग था। उसका मेन फीचर था स्पिनिंग व्हील जो सेल्फ हेल्प को इंडिकेट कर रहा था। तो ये आइडेंटिटी जो नेशन की बनी भारत माता की इमेज के साथ, इंडियन फोकलोर के साथ या एक स्वदेशी कुछ आइडियाज़ या एलिमेंट्स के साथ, वो अल्टीमेटली फिर कल्मिनेट हुई जाके हिस्ट्री के री इंटरप्रिटेशन में। मतलब हमें अपने देश का जो ग्रेट पास्ट है उसमें प्राइड लेना है, हमें गौरवान्वित महसूस होना है कि हमारे देश ने क्या-क्या अचीवमेंट्स किए हैं पास्ट में, और वो अचीवमेंट्स जो हैं वो कई फील्ड्स में हो सकते हैं। वो आर्ट में हो सकते हैं, आर्किटेक्चर में हो सकते हैं, साइंस में हो सकते हैं, मैथ्स में, रिलीजन, लॉ, इन सभी क्षेत्रों में जो भी इंडिया के अचीवमेंट्स रहे हैं उनके लिए हमें एक प्राइड अपने मन में लेकर आनी है और उस प्राइड के साथ हमें अपने इस new newly going to be formed nation के साथ हमें अपना डिवोशन शो, शो करना है और जब ज़रूरत हो अपने सेक्रीफाइस जो भी करनी है उसके लिए भी हम तत्पर रहें। इस फीलिंग को कलेक्टिव बिलोंगिंग का एक सेंस मिला। तो अगर हम इस कलेक्टिव बिलोंगिंग और इस nationalism in India के चैप्टर के कंक्लूजन पर आएँ तो हमने क्या-क्या चीज़ें देखी इवॉल्व होते हुए और क्या मेन एलिमेंट्स रहे इस नेशनलिज्म वाली फीलिंग या कलेक्टिव बिलोंगिंग वाली फीलिंग के। तो एक तो हमने ये देखा कि कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट एक बहुत ज़्यादा गुस्सा आया इस नेशनलिज्म की फीलिंग को बनने में भी और इस नेशनलिज्म की फीलिंग के बनने के दौरान भी। वो जो एक गुस्सा था वो ही अल्टीमेटली ट्रांसलेट हुआ एक सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग में। कई ग्रुप्स एंड क्लासेस एक साथ आए और इनकी एक कॉमन स्ट्रगल रही फॉर फ्रीडम। स्टार्टिंग में सबके अपने अपने कुछ अलग अलग एस्पिरेशंस थे, बट अल्टीमेटली जो एक मेन एस्पिरेशन उभर कर सामने आई वो थी फ्रीडम के लिए एक जो कॉमन स्ट्रगल है वो। और इस नेशनल मूवमेंट ने या इस नेशनलिज्म की फीलिंग ने एक और जो अच्छा काम किया वो था लोगों की ग्रीवेंसेस को ऑर्गेनाइज्ड मूवमेंट्स में ट्रांसलेट किया या चैनल किया। तो लोग, ऐसा नहीं है कि किसी एक पर्टिकुलर जगह पे कुछ छोटा सा प्रोटेस्ट कर दिया, नेशन वाइड लेवल पे जो प्रोटेस्ट और डेमोन्स्ट्रेशंस हुए वो भी इस नेशनलिज्म की फीलिंग के आने की वजह से ही पॉसिबल हो पाए। और कुछ जो एक दो नेगेटिव एलिमेंट्स भी सामने उभर कर आए वो थे कि कुछ एस्पिरेशंस में, कुछ ग्रुप्स में क्लैशेस भी हुए, कम्युनल राइट्स हमें देखने को मिले, रिच क्लासेस या पावरफुल ज़मींदार्स वर्सेस पुअर पीजेंट्स, इस तरह के भी कुछ क्लैशेस देखने को मिले। तो डिसयूनिटी के भी बीच-बीच में कुछ-कुछ फेजेस आते रहे और जो अलग-अलग ग्रुप्स थे उनमें इनर कॉन्फ्लिक्ट भी हमें देखने को मिले। तो अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें, जो एक गुस्सा था, एक कॉमन स्ट्रगल थी, जो ग्रीवेंसेस अल्टीमेटली ट्रांसलेट हुए ऑर्गेनाइज्ड मूवमेंट्स में, या फिर जो क्लैशेस भी थे उनका रिजल्ट क्या हुआ या उनका आउटकम क्या निकला, we were able to form a nation with many voices wanting freedom. तो कई सारी वॉइसेस थी, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बट वो सारी वॉइसेस फ्रीडम चाहती थी एक नए नेशन के लिए। So this was the ultimate conclusion of this chapter. और इस चैप्टर के एंड में हमें थोड़ा सा एक क्विट इंडिया मूवमेंट का बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए। क्विट इंडिया मूवमेंट का रीज़न क्या था? दो रीज़न थे। एक तो जो सर स्टैफोर्ड क्रिप्स का मिशन भेजा गया था उसका फेलियर, क्योंकि वो भी डोमिनियन स्टेटस की बात कर रहे थे 1942 के टाइम पर, जबकि हम लोग ऑलरेडी 1931 में इंडिपेंडेंस, पूर्ण स्वराज की बात कर चुके थे। और वर्ल्ड वॉर टू के जो इफ़ेक्ट्स थे उनने भी काम किया कि इंडिया में एक डिसकंटेंटमेंट बहुत ज़्यादा लेवल पर बढ़ गया और कंप्लीट विड्रॉल के लिए हम एक मूवमेंट की ओर बढ़े। तो वो मूवमेंट की नींव कहाँ रखी गई, फाउंडेशन कहाँ हुआ उस मूवमेंट का? जुलाई 14 1942 को वर्धा में quit India resolve, quit India resolution को अडॉप्ट किया गया और इस रिजोल्यूशन में ये बोला गया कि Britishers would immediately transfer power to India. और अगस्त 8 1942 को बॉम्बे में अल्टीमेटली क्विट इंडिया मूवमेंट की स्टार्टिंग हुई। ये स्टार्टिंग में नॉन वायलेंट मास स्ट्रगल थी। इसी मूवमेंट के दौरान गांधी जी ने डू और डाई, करो या मरो का नारा दिया और पूरे देश में जो गवर्नमेंट मशीनरी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट की, वो एक स्टैंड स्टिल पे आ गई, जैसे गवर्नमेंट रुक गई हो। और कई लोगों को अरेस्ट किया, ज़्यादातर सभी लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया। और एक इंपॉर्टेंट फीचर अगेन जो हमें नॉन कॉपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस में देखने को मिला था कि विमेन ने काफ़ी बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट किया और इस मूवमेंट के दौरान हमें कई विमेन लीडर्स भी देखने को मिली, और जिसमें से अरुणा आसफ अली, मातंगिनी हजरा जो कि बंगाल से थी, कनकलता बरुआ जो कि असम से थी और उड़ीसा से रमा देवी, इस तरह के कई लीडर्स, विमेन लीडर्स भी उभर कर सामने आए और क्विट इंडिया मूवमेंट फिर अल्टीमेटली जाके धीरे धीरे इंडिपेंडेंस में हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट साबित हुआ और 1947 15 अगस्त को अल्टीमेटली हमने इंडिपेंडेंस अचीव की। और उस इंडिपेंडेंस अचीव करने के पीछे ये जो नेशनलिज्म की फीलिंग थी इसने अपना रोल प्ले किया और ये नेशनलिज्म की फीलिंग आज भी उतनी ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस चैप्टर में हमने देखा कि किस तरह से नेशनलिज्म की जो एक फ़िलॉसफी है, नेशनलिज्म का आइडिया है, नेशनलिज्म की भावना है, वो इंडिया में इवॉल्व हुई।
एंटी कॉलोनियल मूवमेंट के साथ या हमारी फ्रीडम स्ट्रगल के साथ, और उस फीलिंग को हमने सस्टेन किया है ओवर द डेकेड्स, और आज भी हम उस फीलिंग के साथ जुड़ सकते हैं, जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। और हिस्ट्री में ही नहीं, Nationalism के जो सिंबल्स हैं वो हमें अपने प्रेजेंट टाइम्स में भी देखने को मिलते हैं। Nationalism से जुड़ी जो और एलिमेंट्स हमने डिस्कस किए इस चैप्टर में, वो भी हमें प्रेजेंट टाइम्स में देखने को मिलते हैं। तो आप एक अपनी एक्सरसाइज के तौर पर अपने ही बेनिफिट के लिए कुछ स्टडी या एनालिसिस टाइप का कर सकते हैं, जिसमें आप करंट Nationalism के एलिमेंट्स को, जो इंडिपेंडेंस के इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के टाइम के Nationalism के एलिमेंट्स थे, उनके साथ कंपेयर कीजिए कि कौन से एलिमेंट्स हमने अभी भी रिटेन किए हैं और कौन से एलिमेंट्स कहीं ना कहीं मिसिंग हो गए हैं। On that note, I wish you all the very best and I hope you understood this chapter, and for any queries you can always ask in comments on Delhi Knowledge Track. Thank you.